हेलो दोस्तों, नववर्ष की आपको हार्दिक शुभकामनाएँ। ये साल आपके लिए धन से, स्वास्थ्य, उन्नति से, हर तरह से अच्छा साबित हो। तो दोस्तों, नए साल के पहले ही दिन अगर आप ये एक चार पाँच चीज़ें मैं आपको बताने जा रही हूँ, शेयर करने जा रही हूँ, जो कि हमारे बड़े बुज़ुर्गों ने हमें बताई थी। अगर उनमें से एक भी चीज़ आप अपने घर ले आते हो या वैसा आप करते हो तो ये आप लोगों के लिए पूरा साल ही धन की वर्षा होती रहेगी, घर में सुख शांति, सुख समृद्धि बनी रहेगी। तो फ्रेंड्स, मैं आप लोगों को बताने जा रही हूँ कि साल का कल पहला शुक्रवार है, तो आप जो कि धन लक्ष्मी माता का वार है, तो आप सबसे पहले अपने घर में माँ लक्ष्मी की फ़ोटो लेके आएँ, जिसमें माँ लक्ष्मी बैठी मुद्रा में हो। तो ये तो धन वर्षा के लिए आपके लिए बहुत ही अच्छा साल साबित होने वाला है, अगर आप ये माता रानी की तस्वीर लेके आते हो, धन वर धन की लक्ष्मी माता की फ़ोटो लेके आते हो तो। तो दोस्तों, एक और काम करना है आपको कि आप एक सिक्का, एक रुपए का सिक्का हो चाहे पाँच रुपए का सिक्का, वो आप तुलसी माता के पौधे में, जो भी गमले में है चाहे ज़मीन में, वहाँ आप उनकी जड़ के पास गड़ा दें, दबा दें मतलब मिट्टी में, और हल्दी और कुमकुम से उनकी पूजा करें और धूप और दीप प्रज्वलित करें माँ लक्ष्मी का ध्यान करके। और तुलसी मैया का जल में आप एक गिलास में एक लोटा ले लें और उसमें आप तुलसी दल डाल लें, थोड़ा सा गंगा जल डाल लें और उसका थोड़ी सी हल्दी ले लें, एक चुटकी भर हल्दी ले लें और उसका छिड़काव पूरे अपने घर में करें। और कल के दिन आप अपने घर में बथुआ खरीद के ज़रूर लेके आएँ, बथुआ ले आएँ, पालक ले आएँ, लेकिन हरी एक चीज़ ज़रूर लेके आएँ। कल शुक्रवार है और माँ लक्ष्मी को सफ़ेद चीज़ का भोग लगाएँ और सफ़ेद ही बर्फ़ी या सफ़ेद रसगुल्ले या कोई भी सफ़ेद मिठाई, चाहे वो बताशे ही क्यों ना हो, चाहे वो मिश्री हो, तो अपनी समर्था के अनुसार आप कल छोटी कन्याओं को, जो आठ साल से छोटी कन्याएँ हैं, आप उनमें वितरित करें, उनमें बांटें, तो आपके लिए ये पूरा साल बहुत अच्छा रहेगा। आपके घर में खुशियों का आगमन होगा। मैं भगवान से यही प्रार्थना करती हूँ कि आप सबके लिए ये जो साल है बीस हज़ार इक्कीस, दो हज़ार इक्कीस, सब के लिए खुशियों भरा हो। अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी है तो लाइक करना बिल्कुल ना भूलना, और अगर आप नए हैं मेरे चैनल पर तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। ऐसे ही अच्छी अच्छी वीडियो लाने के लिए, देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलना। तो मैं ऐसे ही अच्छी अच्छी वीडियो आप लोगों के लिए लाती रहूँगी। और कमेंट में ये ज़रूर बताना कि आपको ये वीडियो कैसी लगी है। एक बार फिर से सबको हैप्पी New year, नए साल की हार्दिक शुभकामनाएं। Thank you.